हेलो वेल्कम टो कबिर को चाहा, और आज की इस वीडियम में फिर से आप के लिए लेके आठ चुकाँ इसे हम स्पेशल सेंटैंज नहीं कह सकते हैं क्योंकि यह ऐसान सा है और क्या पता आप सभी को यह पता भी हो लेकिन क्या पता आप सभी को यह नहीं भी पता हो तो फटाफट से भी ना किसी देरी के वीडियो को स्टाट करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं कहा तो फटाफट से लाइक कर दो और चैनल प कौन सा है कि मुझे काम करना पढ़ रहा है अब जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं वहाँ पर कि मुझे काम करना पढ़ रहा है अब इस संटेंस को इंग्रिश में ट्रांस्लेट करना थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन ये नामूल कि नहीं है तो आपको क्या पता ये पता भी हो और क्या पता आपको नहीं भी पता हूं लेकिन मुझे पता है मैं आपको बता देता हूं मुझे काम करना पड़ रहा है मुझे पढ़ाई करनी पड़ रही है मुझे कपड़े धुनिये पड़ रहे हैं मुझे पानी पीना पड़ रहा है ऐसे आप कोई भी मना सकते हो जैसे कि मुझे खाना खाना पढ़ रहा है मुझे तुम्हारी डाठ खाना मतलब खाना पढ़ रहा है मुझे तुम्हें पीटना पढ़ रहा है ऐसे बहुत सारे संटेंच है लेकिन मैं आपको एक बता हुआ तो आपको सारे समझ में आ चाहेंगे अभी मैंने आपको जो बताया है मुझे पढ़ना पढ़ रहा है तो यह जो है present continuous में है present continuous को तो आपको पता यह क्या formula क्या मुझे का जुक्त होता है जो भी आपको पता है मतलब आपको पता है ठीक है उसके बाद आता है मुझे पढ़ना पढ़ रहा है मुझे पढ़ना है में हम क्या लगाते हैं I have to work मुझे पढ़ना है I have to work अब इसमें हैं मुझे पढ़ना पढ़ रहा है तो आप कैसे बना ओगे चले चले कोई बात नहीं मैं बता देता हूं I am having to work I am having to work मुझे पीना पढ़ रहा है I am having to work मुझे कपड़ने पढ़ रहे है I am having to eat मुझे खाना पढ़ रहा है I am having to sleep मुझे सोना पढ़ रहा है तो आप ऐसे बहुत सारे संटेंस मुना सकते हो तो यह आज का वीडियो था और यह था आपका स्पेशल संटेंस तो होप आपको समझ में हो है दो हो समझ में वीडियो को फटा फड़ से का लाइक कर दीजी और अगर चानल पर नहीं हो तो फटा फट पर से चैनल को subscribe कर दीजिए और